हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Maila Ruba. क्या आप जानते हैं दुनिया में एक इलाका ऐसा भी है जहां पर मिनिमम टेम्परेचर जो है वो माइनस सेवन और ज्यादा से ज्यादा माइनस वन फोर्टी एट यानी खून जमा देने वाली सर्दी होती है। ठंडा इलाका, बिल्कुल खुश्क इलाका। जी मैं बात कर रही हूँ अंटार्कटिका की। क्या आप जानते हैं कि अंटार्कटिका के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, कि वहां पर लोग किस लिए जाते हैं, क्यों जाते हैं और क्या फैक्ट्स इकट्ठे करते हैं? तो आज की वीडियो में आप देखने वाले हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट अंटार्कटिका। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी आज की वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे चैनल के आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। देखते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट अंटार्कटिका। सन अठारह सौ बीस के बाद दरियाफ्त होने वाला यह जजीरा तारीख में कई लोगों की जानें भी ले चुका है। इस इलाके की दरियाफ्त के बाद बहुत से लोग बड़े बड़े बहरी जहाज लेकर इस इलाका में पहुंचे, मगर यहां आकर इनके जहाज फंस गए जो आज तक फंसे हुए हैं। इनको आप गूगल मैप के जरिए जो है बासानी देख सकते हैं। इस पूरे इलाके में सिर्फ एक हॉस्पिटल, एक छोटा सा रनवे और दो ए टी एम मशीन्स मौजूद हैं। याद रहे कि ये आयरलैंड रकबे के लिहाज से यूरोप से भी बहुत बड़ा है। यहाँ दिन छह इशारिया पांच और जबकि रात पांच इशारिया पांच महीनों की होती है, यानी साढ़े पांच महीने दिन रहता है यहाँ पर। अगर पानी की बात करें, मीठे पानी का सत्तर फीसद जो हिस्सा है वो अंटार्कटिका में पाया जाता है, मगर वो जमा हुआ है। अगर अंटार्कटिका का मीठा पानी यानी सत्तर फीसद जो पानी है, ये बर्फ जो है पिघल जाए तो पूरी दुनिया में सुनामी आ सकती है। ये दुनिया का वो हिस्सा है जहां पर कोई भी इंसान नहीं रहता, क्योंकि अंटार्कटिका के अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो ये दुनिया का सबसे ठंडा इलाका होने का एजाज हासिल है, क्योंकि यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा टेम्परेचर माइनस सेवन डिग्री जो है रिकॉर्ड किया गया है, जबकि कम से कम टेम्परेचर जो है माइनस वन फोर्टी एट जी वन फोर्टी एट रिकॉर्ड किया गया है। यहाँ पर मौजूद जितने भी लोग यहाँ पर आपको वीडियोस में नजर आते हैं वो सब के सब किसी ना किसी मुल्क के जो है रिसर्चर्स होते हैं। यहाँ पर काम की गर्ज से आने वाले लोग और रिसर्चर्स बहुत ज्यादा एहतियात के साथ रहते हैं और बिला जरूरत कोई भी अपनी रिहाइशगाह से बाहर नहीं निकलते। पाकिस्तान समेत यहाँ पर बहुत से ममालिक के जो हैं रिसर्च सेंटर मौजूद हैं। ये इलाका चौदह मिलियन मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है।
ये इलाका इंसान के लिए इतना बेरहम है कि अगर कोई शख्स बगैर सेफ्टी के अगर अपना हाथ जो है जस्ट तीस सेकंड के लिए हवा में रखता है तो वो अपना हाथ हमेशा के लिए खो देगा। आपको ये बात जानकर और ज्यादा हैरानगी होगी कि समुद्रों के बीचों बीच इस आइलैंड में दुनिया का जो है ये खुश्क तरीन आइलैंड है। यहाँ आकर आपको सिवाय बर्फ के और कुछ भी नहीं मिलेगा, यानी यहाँ ये इंसानों के रहने की जगह नहीं, ना तो इन इलाके में कोई जानवर है ना ही कोई परिंदा रहता है। मगर अगर बात की जाए तो स्पेशल यहाँ पर जो है फिंगस रहते हैं। यहाँ पर फिंगस की जो है एक हजार से ज्यादा इकसाम पाई जाती हैं। ये जानवर पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं पाया जाता सिवाय अंटार्कटिका के। ये कहना गलत नहीं होगा कि अंटार्कटिका जो है फिंगर्स के लिए ही बना है, फिंगर्स जो है वो अंटार्कटिका के लिए ही बने हैं। जी, आपको कैसे लगे ये इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अंटार्कटिका के बारे में? जी, I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें। देखना चाहते हैं रोजाना इस तरह की वीडियो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट इंशाल्लाह आपके लिए कोई और इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आऊंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।